Hello my dear friends, brothers and sister, आप सभी लोगों को नमस्कार, सादर प्रणाम एंड जय हिंद। आपके अपने यूट्यूब चैनल dilli maths में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन करते हैं। आज चर्चा के बिंदु के UPTGT-PGT/LT नई विज्ञप्ति जारी, चयन बोर्ड ने कहा वेटिंग वाले रहो तैयार। और सबसे बड़ी खुशखबरी है कि अगर नियम तेरह तीन हटा तो वेटिंग में खुशखबरी। tgt रिजल्ट 2021, 2011, 2016 एवं साक्षात्कार भी होंगे। नए विज्ञापन कब और कितने पदों पर। तो मित्रों आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप इस चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और लाइक भी करिए, और जिससे कि सभी भाई बहनों को सूचना मिल सके। आप सभी जानते हैं कि चुनाव हो गए हैं, अभी तक चुनाव चल रहे थे, सभी लोग व्यस्त थे और आचार संहिता भी लगी हुई थी। कोई काम होगा या नहीं, UPTGT-PGT 2022 हो या UP LT grade की वैकेंसी को हो, अभी तक सस्पेंस बना हुआ था। लेकिन अब सब हो जाने के बाद चाहे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो, चाहे लोक सेवा, सेवा आयोग यानी कि UPPSC हो, सभी फ्री होकर के अधियाचन, विज्ञापन और वेटिंग का काम विधिवत रूप से होगा। ऐसा युवाशील नेता एवं प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष जी भी लगे हुए हैं कि जल्द से जल्द काम होना चाहिए और काफी ज्यादा पदों पर वैकेंसी आने चाहिए। तो मित्रों, आज माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर नए विज्ञापन और समायोजन के मुद्दे को लेकर सैकड़ों प्रतियोगी छात्रों ने विक्की खान के नेतृत्व में धरना प्रदर्शन किया, जो कि प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष हैं। लगभग 12 बजे सात सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल, जिसमें कि विक्की खान सहित तमाम प्रतियोगी शिक्षकों ने मुलाकात की चयन बोर्ड से। आगे है कि प्रतिनिधि मंडल के नेतृत्व कर रहे विक्की खान जी ने डिप्टी सचिव नवल किशोर जी से भी वार्ता किया। वार्तालाप में डिप्टी सचिव नवल किशोर ने बताया कि नया विज्ञापन 2022 के लिए वर्तमान में 5000 अधियाचन आए हुए हैं, जिसमें कि 1000 पदों का समायोजन करना है। समायोजन के उपरांत ही नया विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, यानी कि TGT-PGT 2022 की बात हम कर रहे हैं। आगे है समायोजन का मतलब यह है कि tgt 2021 की जितनी भी चयनित प्रतियोगी शिक्षक हैं उनकी किसी कारण से नियुक्त नहीं हो पाई है। संस्था में जाते थे लेकिन उनको वहां से भटका दिया जाता था, तो उनका ही पूर्ण रूप से समायोजन होना है, कोई भी छूट नहीं पाएगा, पर समायोजन तो हो जाएगा। लेकिन फिर कम बची सीटों का पर विक्की खान जी ने नाराजगी जताई है, या कहें इतने पदों पर विज्ञापन को लेकर आपत्ति जताई जा रही है लोगों के द्वारा और प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान जी के द्वारा भी, जिस पर उनका कहना था कि दोबारा अधियाचन का पोर्टल खोलकर ज्यादा से ज्यादा अधियाचन मंगाकर विज्ञापन जारी किया जाएगा। आगे है कि समायोजन के मुद्दे पर उनका कहना था कि विज्ञापन वर्ष, वर्ष 2016 एवं विज्ञापन वर्ष 2021 का संपूर्ण मतलब कि पूरा समायोजन 22 मार्च तक कर दिया जाएगा। वार्ता के क्रम में विक्की खान के डिप्टी सचिव से कहा कि अगर 22 मार्च तक समायोजन नहीं होगा या नहीं हो पाता तो हम लोग मजबूर हो जाएंगे और हम 23 मार्च से प्रतियोगी मोर्चा के नेतृत्व में चयन बोर्ड पर 11 बजे आमरण अनशन आरंभ कर दिया जाएगा। आगे यह है कि विज्ञापन वर्ष 2011 मतलब 2011 जीव विज्ञान बायोलॉजी की लिखित रिटन एग्जाम का परिणाम पर उनका कहना था कि इसी मार्च के अंत तक लिखित परीक्षा यानी कि मार्च में ही ए, में परिणाम घोषित किया जाएगा और अप्रैल के आरंभ में उसका साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू प्रारंभ कर दिया जाएगा। प्रतियोगी मोर्चा में चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर उनका कहना था कि नियम तेरह तीन के अंतर्गत जिला विद्यालय निरीक्षक यानी कि डीआईओएस यानी कि डीआईओएस को ऐसी नियुक्ति के लिए चयन बोर्ड द्वारा एक निर्देश जारी किया जाएगा और इस मुद्दे पर बोर्ड में मीटिंग करके समाधान किया जाएगा। तो ये समझो कि आपके लिए बड़ी ही अच्छी खबर आ रही है या बहुत बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सैकड़ों प्रतियोगी शिक्षकों ने इन सभी मुद्दों पर वार्तालाप की है और निश्चित रूप से तेरह तीन अगर हट जाएगा, तेरह तीन अगर हट गया, ये बहुत बड़ा अड़ंगा है, तो जितने भी प्रतियोगी शिक्षक हैं जो भी दर दर की ठोकरें खा रहे हैं उनका चयन सुनिश्चित हो सकेगा और वेटिंग का रास्ता पूरा क्लियर हो जाएगा, जिससे कि सभी को सभी में खुशी की लहर दौड़ेगी। और UPTGT-PGT 2022 का हो या लोक सेवा आयोग lt की भी बात करते हैं, आपका विज्ञापन निकलने का रास्ता साफ हो जाएगा और इसका विज्ञापन जल्द ही निकलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा पदों ये पदों पर TGT-PGT 2000 मतलब 27,000 की बात हम कर रहे हैं। इसके बाद माननीय योगी जी की सरकार बनने के बाद एक ठोस वार्तालाप की जाएगी। अब नया विज्ञापन जो कि UPTGT-PGT 2022 और UP lt grade का विज्ञापन मार्च में फिर जितनी जल्दी हो सके जल्द से जल्द निकाला जाएगा। तो मित्रों अभी तक की तो यही खबरें हैं, जो भी होगी मैं आपको जरूर बताऊंगा। शिक्षा संबंधी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।